हमीरपुर सदर के विधायक और वरिष्ठ भाजपा नेता नरेंद्र ठाकुर ने प्रदेश सरकार और मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की तारीफ की है कि वो नशा माफिया को सख्ती से कुचल रही है। उन्होंने कहा कि हिमाचल को नशे से मुक्त करने के लिए सरकार द्वारा अपनाई गई जीरो टॉलरेंस की नीति के अच्छे परिणाम नजर आने लगे हैं। विधायक नरेंद्र ठाकुर ने कहा कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने सत्ता ग्रहण करने के फौरन बाद हिमाचल में फैले नशे के जाल को खत्म करने को सरकार की प्राथमिकता तय किया था। प्रदेश के भोले भाले युवाओं सहित स्कूल कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चों तक नशा माफिया ने अपनी जड़ें फैला रखी हैं। प्रदेश के लिए यह बेहद खतरनाक स्थिति बन चुकी थी, जिसमें युवा वर्ग नशे के जाल में जकड़ता जा रहा था। उन्होंने कहा कि प्रदेश के इतिहास में किसी सरकार द्वारा पहली बार ऐसा तंत्र विकसित किया गया है, जिसके माध्यम से कोई भी व्यक्ति अपनी पहचान बताए बिना ऐसे अपराधियों की जानकारी बिना किसी भय के दे सकता है। उन्होंने आंकड़े जारी करते हुए पिछली कांग्रेस सरकार पर आरोप लगाया कि वर्ष 2012 से 17 के बीच नशे के सौदागरों ने हिमाचल के कोने कोने तक अपनी जड़ें फैलाई, लेकिन तत्कालीन कांग्रेस सरकार की कुंभकर्णी नींद नहीं टूटी। पीएलटीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।